How to fix Vivo camera lens not working problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube Channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि वीवो के फ़ोन पे आप जो है डार्क, यहाँ पर दोस्तों आपका जो कैमरा लेंस है, ठीक है, यदि वो काम नहीं कर रहे, कैसे प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं, कैसे आप जो है कैमरा लेंस को यूज़ कर सकते हैं, आज के इस वीडियो पर आपको वो सब मैं बताऊंगा, ठीक है। सॉल्यूशन भी बताऊंगा, कैमरा लेंस कहाँ से यूज़ करना है वो भी मैं आपको इस वीडियो पर बता दूंगा। तो दोस्तों सिंपली वीडियो के साथ बने रहिए, साथ ही साथ चैनल को भी सब्सक्राइब करके bell icon को भी क्लिक जरूर कर दीजिएगा। यदि आप ऑनलाइन से पैसा कमाना चाहते हैं उसके लिए हमने वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक दे रखा है, आप जाके चेकआउट जरूर करें। तो चलिए दोस्तों वीडियो यहाँ पर शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले तो आपको क्या करना होगा, आपको सेटिंग पर जाना है, ठीक है। सेटिंग पर जाके स्क्रॉल डाउन करके नीचे एप्लीकेशन एंड परमिशन पर जाना होगा। ऐप मैनेजर पर जाके दोस्तों आपको यहाँ पर कैमरा को ढूंढना होगा, ठीक है। तो कैमरा ढूंढ लेने के बाद आपको उसे टैप करके ओपन करना है, फोर्स स्टॉप करके आपको ओके कर देना है। उसके बाद आपको इंटरनल स्टोरेज पर जाके क्लियर डेटा पर क्लिक करके ओके कर देना है। ओके करने के बाद दोस्तों आपको बैक करना है, उसका परमिशंस वगैरह यहाँ पर अलाउ कर देना है और साथ ही साथ दोस्तों मोबाइल का सॉफ्टवेयर यहाँ पर आपको अपडेट कर लेना है, ठीक है। कैमरा लेंस काम नहीं कर रहा है, आपको जाना है सिस्टम अपडेट पर। उसके बाद यहाँ पे आपको अपडेट मिल जाएगा, जाके डिवाइस सॉफ्टवेयर को अपडेट जरूर कर लें। अपडेट कर लेने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको क्या करना है, कैमरा को ओपन कर लेना है। उसके बाद कहाँ से यूज़ कर सकते हैं, यहाँ से आप यूज़ कर सकते हैं आपका लेंस। जब आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो आपको तीन ऑप्शन दिखाई देगा या फिर दो ऑप्शन दिखाई देगा, ठीक है। तो यहाँ से दोस्तों आप कैमरा का लेंस वगैरह यूज़ कर सकते हैं, super wide angle, bokeh camera, उसके बाद, आ, यहाँ पर दोस्तों ये हो गया बोके कैमरा और उसके बाद ये हो गया सुपर मैक्रो कैमरा, ठीक है। तो इन सबको आप यहाँ पर बारी बारी करके यूज़ कर सकते हैं और एक है नॉर्मल कैमरा। तो दोस्तों इस तरीके से आपको जो है कैमरा लेंस यूज़ करना है और इस तरीके से प्रॉब्लम को सॉल्व भी करना है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर बस इतना ही। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आया होगा। Thanks for watching.